हम फ्रेंट्स और मेरे स्टुडेंट्स आज मैं एक बहुत ऐसी टॉपिक्स लेने जा रहा हूं जो सिर्पी स्टुडेंट्स के लिए नहीं है बलकि उनके गार्जियन्स के लिए भी हैं गार्जियन्स के लिए हैं उनके दोस्तों के लिए हैं हर बैकती जो पैसा बैंक में ज जमा पूंजी में आप जितने पैसे जमा करते हैं उस पर जो बैयाज देती है बैंक उस पर कितना इंकम टेक्स आपको लगता है इस वक्त मैं वो बता रहा हूं जिससे के आपको पैसा जभी जमा किजिएगा आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी एक बात यह जारी इंकम ट पोजिट होते हैं जिसमें एक है आपका करेंट एकाउंट यह सबकी नहीं खुलती है बलकि संस्था की खुलती है किसी भी संस्था की करेंट एकाउंट जो होती है वो किसी भी संस्था की खुलती है जिसे हम लग हिंदी में बोलते हैं चालू खाता चालू खाता इस पर बै प्याज नहीं देती है इसलिए प्याज नहीं देती है तो कि BANK कि BANK को आपको अधिक से अधिक transaction की अंगमति पदान करती हैं बाइं गया कंट युए मलोग बोलते हैं Cevings से काउंट जब कोई WHAT बेकती आँ मादमी हो कोई वेकती और मैं पैसा जमा करता पहली यह वार उसे वो बन पीजा에서 saving एक्वाइंट में अप जितने भी पैसा जमा करते हैं उस पर मैंघ ब्याज एती है जो आज के दिनों में बहुत कम हो गई है मैंक तिन परतिसाथ से कम ब्याज जती और बारसिक होती है और हर तिर महीने में आपके एकांट में जमा होती है फिर उस होती है तो माल लिजेक इस पर आपकी कुछ पैसा जमा है आपको जमा होती है फिर यह रेकरिंग डीपोजिट रेकरिंग deposit में होता है कि हर महीने आप एक निश्चित मांतरा में निश्चित amount bank में जमा करते हैं जिस पर bank savings से आपको ज़्यादा देती है इससे हम लोग बोलते हैं आवर्ती जमा भी आवर्ती जमा भी बोला जाता है फिर है fix deposit जो मियादी इसको हम लोग बोलते हैं मियादी जमा मियादी जमा जिसमें कि एक बारा पैसा जमा करते हैं एक निश्चित समय के लिए बैंक एक निश्चित ब्याज आपको देती है अब माल लिजए कि आपके पास तीन अकाउंट हैं आप तीन अकाउंट में पैसा जमा करते हैं माल लिजए तीन अकाउंट आपको हम बता दिये तीन अकाउंट में आप पैसा जमा किये सपोच किजिए कि इस पर से आपको दस हजार ब्याज मिला एक साल में इसमें से आपको मिला बीस हजार ब्याज और ये मिला आपको पंदरह हजार ब्याज तो कुल ब्य 45,000 आपके कुल ब्याज हो गए अब 45,000 ब्याज हो गए तो सरकार का नियम करते हैं जो ब्यक्ति सिन्यर सीटिजन नहीं है अर्थाथ जिसकी उम्र 60 से कम है उनको 40,000 अब ब्याज हो गया तो इनकम टेस लगएगा अगर आप पैन कार दिये हुए है तो 10 परसेंट अगर पैन नहीं दियेुए हैं तो आपको लगेगा 20 परसेंट इनकम टेक्स और था 40,000 रुपईया आपका परकर गिया यानि 45,000 रुपईया पे आपको लग जाएगा income tax यानि कुल मिलाकर अगर आप पैंड नहीं दिये हैं तो आपको लगेंगे 9,000 रुपईया और अगर आप पैंड कर दिये हैं तो आपको लगेंगे साहरे 4000 रुपया आप ये नहीं सोचिएगा कि अगर एक रुपया बढ़ेगा तो सिर्फ एक रुपया पर टेक्स लगेगा बलकि आपको पूरे 40,000 पर लगेगा ठिक उसी परकार अगर आपके 69 साल है और तो आपको 50,000 रुपया तक आनि कि आपको 50,000 रुपया तक आपको इंकम टेक्स नहीं लगेगी और जैसे ही आप 50,000 पर किजिएगा आपको पैन देने पर पैन देने पर 10% और नहीं देने पर 20% आपको ब्याज लगेगे यदि माल दिजिए कि आपका ब्याज दर 50,000 रुपया हो गिया तो आपका इंकम टेक्स अगर पैन दिये हैं तो 5,000 अगर पैन नहीं दिये हैं तो 10,000 रुपया लगेगा आप ये सोच लिजिए इसलिए आप बैंक में पैसा जमा करने के पहले देखिए कि आपको ब्याज कितने मिल रहे हैं अगर ज़्यादा पार कर रहे हैं तो आप किसी दूसरे के नाम पे एकाउन खोलिए जिससे कि आप इंकम टेक्स बस सकते हैं ये थैंक यू और ये वीडियो आप देखिए आपको पर्दिमन में बहुत लाब देंगे